हेलो बच्चों, मैं हेमलता बैद करती आप सभी का फिर से स्वागत। तो आज का विषय है हिंदी ग्रामर, हिंदी व्याकरण, और अपनी किताब भाषा तरु से हम इसका दूसरा पाठ पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ का नाम है अपनी बात भाषा। तो बच्चों, हमने पिछले वीडियो में यह सीखा है कि भाषा क्या होती है। तो भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम विचारों का आदान प्रदान करते हैं। तो इसी आदान प्रदान पे निर्भरित एक छोटी कहानी हम पढ़ेंगे जिसमें भाषा का प्रयोग किया गया है। तो यह क्या लिखा है? देखो, टिया और ईशान इधर आ रहे हैं, वे हमें तोड़ लेंगे। तो ये कुछ फूलों की भाषा है। तो बच्चों, जैसे इंसान हम एक दूसरे से बातें करते हैं भाषा के माध्यम से, भाषा को प्रयोग करते हैं एक दूसरे को समझाने के लिए, वैसे ही जानवर, पशु, पक्षी, फूल सभी की अपनी अपनी भाषा होती है, है ना? तो हर लिविंग थिंग्स की जो जीते हैं उनकी अपनी भाषा होती है। तो यह फूल इस गेंदे को फूल को ऐसे बता रहा है कि टिया और ईशान इधर आ रहे हैं और वे हमें तोड़ लेंगे। तो गेंदे का फूल क्या कह रहा है? हमें कुछ करना होगा, ईशान हमें नोच कर फेंक देता है। इसके बाद एक दूसरा फूल यहाँ क्या किया, इसने एक साइन बोर्ड पर कुछ लिखा, लिख कर दिखाया बच्चों को, हमें न तोड़ो टिया ईशान, हम हैं तुम्हारी बगिया की शान। तो इस साइन बोर्ड के माध्यम से इन दोनों बच्चों को इनकी बात पता भी चली कि हमें ना तोड़ो। तब इसके उत्तर में ईशान ने कहा, क्या कहा? प्यारे फूलों, हम तुम्हें नहीं तोड़ेंगे, तुम सब बहुत सुंदर हो। तो इस छोटी सी कहानी से हमें ये समझ में आता है कि जब हम भाषा को उपयोग करते हैं किसी को समझाने के लिए तो दूसरा वह सुनकर या देखकर समझता है और फिर अपनी बात कहता है। तो फूलों ने आपस में बात की, फिर बोर्ड पर संदेश लिखा, टिया और ईशान ने पढ़ा, इस तरह अपनी बात को बोलकर या लिखकर बताया। हम भी यही करते हैं, जब हम बोलकर बताते हैं तो कोई सुनकर वो समझता है, और जब हम लिखकर बताते हैं तो कोई देखकर वो समझता है। तो यही एक भाषा है जिससे हम अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं एक दूसरे के साथ। अगर हम भाषा को उपयोग ना करें तो हम अपनी बातें दूसरों तक नहीं पहुंचा सकते।
तो ये थी एक छोटा सा अध्याय। अब हम जाएँगे इसके दूसरे अध्याय में और यहाँ हमें मिलता है शब्द और वाक्य। ये एक छोटी कहानी है ICE-CREAM वाला, लेकिन हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि शब्द और वाक्य क्या है। इंग्लिश में शब्द को वर्ड कहते हैं। तो वर्ड कैसे बनता है इंग्लिश में? कुछ लेटर्स को साथ में जोड़कर वर्ड बनते हैं, लेकिन उसका पूरा मीनिंग होता है, उसका मीनिंग होता है, तो वर्ड का मीनिंग होता है। वैसे ही शब्द हिंदी में कुछ अक्षर मिलके बनते हैं और उसका भी मीनिंग होता है। विदाउट मीनिंग तो वो शब्द ही नहीं, जैसे विदाउट मीनिंग वो वर्ड नहीं। जैसे अगर मैं लायन बोलूँ, L I O N lion, इसका मतलब एक जानवर जिसका एक नाम है लायन, है ना। वैसे ही हिंदी में भैया ये एक शब्द है, क्योंकि यहाँ दो अक्षर हैं और दोनों ने मिलकर एक शब्द बनाया है जिसका मीनिंग है भैया, ब्रदर, है ना। तो शब्द का मीनिंग होना पड़ेगा। तो शब्द को जानने से पहले यह ज़रूरी है कि हम यह जान लें अक्षर क्या है। तो अक्षर क्या है? वह ध्वनि या ध्वनि समूह जिनका उच्चारण एक सांस में होता है, उन्हें हम अक्षर कहते हैं। जिसका उच्चारण हम एक सांस में कर ले वही अक्षर या वर्ण होते हैं। अक्षर और वर्ण दोनों एक ही चीज़ है। जैसे क, ख, ग, ये सब सब अक्षर है यानी वर्ण। इनका उच्चारण एक ही ध्वनि से होता है, एक ही सांस में होता है। तो अब हम जानेंगे शब्द क्या है। दो या दो से अधिक अक्षर या वर्ण मिलकर कुछ निश्चित अर्थ देते हैं तो उनको हम शब्द कहते हैं। जब दो से या दो से अधिक अक्षर मिल जाते हैं और मिलकर कुछ बताते हैं जिसका कुछ अर्थ हो, तब हम उन्हें शब्द मानते हैं। अगर अर्थ ना हो तो हम उन्हें शब्द नहीं मानते। जैसे कल, काला, कमल, कटहल, सेब, ये सभी एक नाम है और इनका एक अर्थ भी है और यहाँ हमने अक्षरों को जोड़ा है और एक शब्द बनाया है। तो अब हम जानेंगे वाक्य क्या है। वाक्य को इंग्लिश में हम सेंटेंस कहते हैं और इंग्लिश में हमने ये जाना है कि sentence is a group of words that makes a complete sense, that is mean a complete understanding. इससे हमें पूरी बात समझ में आती है और अगर पूरी बात ना आए समझ में तो वो सेंटेंस नहीं है। तो हिंदी में क्या है? दो या दो से अधिक शब्दों के सार्थक समूह को जिसका पूरा पूरा अर्थ निकलता है उसे वाक्य कहते हैं।
वाक्य बनाने के लिए दो या दो से अधिक शब्द चाहिए और जिसका पूरा अर्थ निकलता हो, आधा नहीं तो उन्हें ही हम वाक्य कहेंगे। जैसे, मैं जा रहा हूँ। इस पूरे चरित्र में हमें कुछ समझ नहीं आया। मैं जा रहा हूँ, लेकिन कहाँ जा रहा हूँ? तो ये सेंटेंस नहीं हो सकता, वाक्य नहीं बन सकता। वाक्य के लिए हमें पूरी जानकारी मिलनी होनी चाहिए। मैं बाज़ार जा रहा हूँ, यहाँ हमें पूरी जानकारी मिल जाती है कि मैं बाज़ार जा रहा हूँ तो यह वाक्य है। तो वाक्य का पूरा मीनिंग होना पड़ता है, ठीक है? तो अब हम ये पढ़ेंगे एक छोटी सी कहानी। ये लड़की आइसक्रीम वाले को क्या कह रही है? भैया, यह कौन सी आइसक्रीम है? आइसक्रीम वाले ने क्या कहा? चॉकलेट वाली। कितने रुपए की है? आइसक्रीम वाले भैया ने कहा दस। तो यहाँ हमने देखा कि बच्ची अपनी बात वाक्यों में कह रही है, ये सब सेंटेंस है, वाक्य, इसका पूरा मीनिंग है और आइसक्रीम वाला एक शब्द में उसको जवाब दे रहा है। तो हम जब बात करते हैं, हम वाक्य का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम वाक्य का इस्तेमाल ना करें तो सामने वाला कुछ नहीं समझेगा। अगर ये लड़की बोलती है भैया यह कौन सी, आपको कुछ समझ आया? नहीं आया। इसको भी कुछ समझ नहीं आया ये लड़की क्या मांग रही है। लेकिन जब ये लड़की कहती है भैया यह कौन सी आइसक्रीम है, तो ये पूरी बात समझ जाता है कि ये लड़की आइसक्रीम के बारे में कुछ कह रही है कि ये कौन सी आइसक्रीम है। तो उसने एक शब्द में उत्तर दिया, चॉकलेट वाली। तो भैया यह कौन सी आइसक्रीम है? आइसक्रीम वाला जवाब शब्दों में दे रहा है, चॉकलेट वाली, है ना? तो वर्णों के मेल से शब्द बनता है। हमने ये जाना है शब्द कैसे बनते हैं। वर्णों या अक्षरों के मेल से शब्द बनते हैं जिनका पूरा अर्थ होता है। अर्थ ना हो तो वो शब्द नहीं है। और शब्दों का वह समूह जिससे पूरी बात समझ में आ जाए वही वाक्य है। तो इसी लेसन में हमने ये जाना शब्द क्या है, वाक्य है और द मोस्ट वाइटल अक्षर क्या है, ठीक है। तो हमें ये इतना जानना बेहद ज़रूरी है कि अक्षर क्या है, शब्द क्या है और वाक्य क्या है। इसके बाद हम सीखेंगे इसके दूसरे अध्याय। तो बच्चों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। धन्यवाद।